नमस्कार, उत्तर कोरिया के जो शाशक हैं किम जॉंग उन, उनकी खराब सेहत को लेकर इंटरनेशनल मीडिया में पिछले लगबग दो से तीन हफता से अफवाएं उड़ रही हैं। अमेरिका और साउथ कोरिया की मीडिया ने ऐसी आधार हीन खबरों को ज्यादा हबा दी। अमेरिकी मीडिया की रिपोर्ट्स के मताविक कार्डियो वस्कुलर सरजरी के बाद किम जॉंग की तबियत काफी ज्यादा बिगड गई थी। किम जॉंग की सिहत पर फैली अफवाओं के बीच दक्षणी कोरिया के जो मिनिस्टर हैं किम योन चुल उनका बयान आया है। उन्होंने कहा कि किम जॉंग 15 फरवरी को अपने दादा जी और उत्तर कॉरिया के फाउंडर के जनमुत सब पर नजर नहीं आये थे। ऐसे में उन्हें बीमार मान लेना सही नहीं है। शायद उन्होंने दुनिया भर में तेजी से फैलते कॉरोना वाइरस की वज़े से खुद को अलग कर लिया था। किम ये उन्हें ने कहा कि उत्तर कॉरिया ने अपने यहां कॉरोना वाइरस का एक भी पॉजिटिव केस होने से इंकार किया है। देश में कॉरोना वाइरस को लेकर कई सक्त कदम उठाए गए हैं। इसके भी साक्ष सामने आए हैं। हाला कि समारो में उनकी गैर मौजूदगी कोई सामानने बात नहीं है। पहले भी वो ऐसा करते रहे हैं। जब भी कोई इस तरह का समारो हुआ है वो गायब रहे हैं। साउथ कोरियन मिनिस्टर ने आगे कहा कि ये सच है कि किम जौंग जब से सत्ता में आए हैं। वे कभी अपने दादाजी और उत्तर कूरिया के फाउंडर किम इल संग का वर्डे सेलिब्रेट करना नहीं भूलते हैं। हाला कि उत्तर कूरिया में पिछले काफी वक्त से तमाम एनिवर्सरी इवेंट्स रद्ध किये जा चुके हैं। कॉरोना को ध्यान में रखते हुए कई आयोजन स्थलों को पहले ही बंद कर दिया था। किम योन ने अपने बयान में कहा कि इस साल जनवरी के बाद से लगभग दो बार ऐसा हुआ है जब किम जॉंग उन करीब 20 दिनों के लिए अचानक गायव हुए। उन्होंने कहा कि कॉरोना वाइरस को देखते हुए उनका यूँ अचानक गायव होना कोई नई बात नहीं है। इससे पहले दक्षणी कोरिया के राश्पती भवन यानि ब्लू हाउस ने भी रॉइटर्स के हवाले से बताया था कि 36 साल के किम जॉंग के स्वास्ट को लेकर उत्तर कोरिया से कोई ऐसा माने संकेत नहीं मिला है। ऐसे में किम जॉंग के स्वास्त को लेकर अटकले लगाना सही नहीं है किम जॉंग की जो खराब सेहत है उस और फैली अफवाओं पर पिछले सप्ता अमेरीकी राश्पती डॉनल्ड ट्रंप ने भी वाइट हाउस समाचार सम्मेलन में कहा कि मैं आशा करता हूँ कि किम जॉं जानकारी नहीं है मंगलवार को ट्रंप ने दो अलग-अलग बयान दिये उन्होंने पहले कहा कि उन्हें किम जॉंग के बारे में जानकारी है लेकिन वे अभी नहीं बताएंगे हाला कि उसी प्रेस कॉन्फरेंस में ट्रंप ने कहा कि किसी को नहीं पता कि इस वक्त किम किम जॉंग को आखरी बार 12 अप्रेल को देखा गया था इसके बाद वो 15 अप्रेल को अपने दादा जी के जनम दिन पर हुए भवे समारों में भी नजर नहीं आई थे इस पूरे उत्तर कोरिया में इस दिन पूरे उत्तर कोरिया में बड़ा जश्न बनाया जाता है समारों में किम जॉंग की गैर मौजूदगी के बाद ही उनके स्वास्त को लेकर तमाम तरह की खबरें मीडिया में आने लगी उत्तर कुरिया में जब भी किसी बड़े समारों में किसी निता की गैर मौजूद्गी होती है तो उसके बाद कोई बड़ा घटना गरम देखने को मिलता है तक्रीबन 12 सार पहले किम जॉंग के पिता जॉंग इन के समय में भी ऐसी घटनाएं देखी जा चुकी है 2008 में उत्तर कुरिया की 60 वी वर्सगाट की परेड में किम जॉंग उनके पिता किम जॉंग इल निज़र नहीं आये थे इसके बाद उनकी सेहत को लेकर खबरे चलने लगी बाद में पता चला कि उन्हें स्ट्रोक आये था इसके बाद से उनकी सेहत बिगड़ती गई और 2011 में उनकी मौत हो गई तो ये था अब तक का ताजा अपडेट और अपडेट के लिए आप देख करेए खबर स्टेशन